अंधविश्वास का इतना ही मतलब है जिससे डर निर्मित हो या डर के द्वारा जो निर्मित हो। हर बहुत से ऐसे लोग हैं जो तुम्हें समझाते हैं कि इसका ये वैज्ञानिक कारण है, उसका एक वैज्ञानिक कारण। तो क्या विज्ञान इतना बड़ा है कि उसका हमें हमेशा सर्टिफिकेट चाहिए? सवाल ये है। कारण है डर। जो भी चीज तुम डर से करोगे वो अंधविश्वास है और ये तुम्हें किसी भी तरह से काम नहीं आने वाली। अंधश्रद्धा यानी क्या और उसे कितना महत्व दिया जाना चाहिए? अंधश्रद्धा को कोई महत्व नहीं दिया जाना चाहिए। अंधश्रद्धा के बारे में बहुत से लोग बहुत सारी चीजें कहते हैं, बोलते हैं, समझाते हैं। मैं इतना ही कहूंगा कि भगवान के नाम पर जो तुम डर के साथ करते हो वो है अंधविश्वास। तुम्हें डर है कि अगर ये चीज नहीं की तो मुझे मेरा कोई बुरा हो जाएगा, मुझे तकलीफ हो जाएगी, उस चीज के नाम पर तुम जो कुछ भी कर रहे हो वो सब कुछ अंधविश्वास है। अंधविश्वास का इतना ही मतलब है जिससे डर निर्मित हो या डर के द्वारा जो निर्मित हो। तो अगर तुम तुम्हारी पूरी आध्यात्मिक प्रोसेसेस को देखोगे, जो भी तुम कर रहे हो मैक्सिमम तौर पर, या घर की पूजाएं जो तुम कर रहे हो, जो पीढ़ियों से चली आ रही परंपराओं को तुम निभा रहे हो, उसका रीजन तो तुम्हें नहीं पता, वो क्यों कर रहे हो तुम नहीं जानते, उससे होगा क्या तुम नहीं जानते, क्या उससे कुछ फायदा हो रहा है तुम नहीं जानते, जिस भगवान के नाम पे वो चीज तुम कर रहे हो क्या उस तक वो पहुंच भी रहा है तुम नहीं जानते। तुम कर रहे हो क्योंकि पूर्वजों ने कहा था, तुम कर रहे हो क्योंकि डर है। डर है कि अगर ये ना किया जाए तो क्या मुझे तकलीफ होगी, मेरे परिवार को तकलीफ होगी, इसके साथ तुम चीज कर रहे हो। मैं परंपराओं के विरोध में नहीं हूं, मैं पिछली चीजों के विरोध में नहीं हूं, लेकिन उसे डर के साथ आगे बढ़ाना ये गंदा है, उसे डर के साथ आगे की पीढ़ी को देना ये गंदा है। उसी डर को जो तुम पूरे जीवन भर जिए उसी को अपने बच्चों को ट्रांसफर करना ये गलत है। तुम थोड़ा पता तो करो कि चीजें वैसे क्यों है। तुम पता तो करो कि अगर तुम कोई पूजा, कोई पाठ, कोई कुछ चीज कर रहे हो जो पारंपरिक है, उसका कुछ तो रीजन होगा। उन लोगों को तुम कंसल्ट तो करो, पूछो तो कि जो तुमसे ये करा रहे हैं। और बहकी बहकी बातों में मत लगना, इस तरह की बातों में मत लगना कि कोई तुमसे कहे कि अगर ये तुम पूजा करा लो तो भगवान प्रसन्न हो जाएंगे, भगवान में ये हो जाएगा, भगवान तुम पर कृपा करेंगे। ये तो ऐसे ही है कि जैसे अगर कोई बच्चा उसके मां की हर बात सुने तो ही उसकी मां उस पर प्रेम करेगी, ऐसा थोड़ी है। चाहे बच्चा विरोध करे, शैतानी करे, नाराज हो जाए, रोए धोए, फिर भी क्या मां का प्रेम उस पर कम होता है? नहीं। हो सकता है कि थोड़ा समय के लिए वो उससे गाली मार दे, थोड़े से दो चार चपेटे लगा दे, लेकिन उसका प्रेम कम नहीं होगा। उस मार में भी उसकी प्रेम है, उस बातों में भी उसका प्रेम झलक रहा है, ताकि वो सही रहे, उसके जीवन में हमेशा उसकी प्रगति होते रहे, वो एक अच्छा इंसान बने।
परमात्मा तुमसे प्रेम करता है, भगवान तुमसे प्रेम करता है, उसे डरने की कोई जरूरत नहीं है। तुम उन चीजों को सही से समझो जिस चीज के लिए उन परंपराओं को रखा गया है, तो तुम्हें उस चीज को करने में और मजे आएंगे और अच्छे से तुम उन चीजों को फॉलो कर पाओगे। और याद रखना, उसका साइंटिफिकल रीजन मत ढूंढना। ये मत देखना कि अगर मैं घर के बाहर पत्ते लगाता हूं तो उसका साइंटिफिकल रीजन क्या, मैं घर के बाहर रंगोली डालता हूं तो उसका साइंटिफिकल रीजन क्या। ये चीजें साइंटिफिकल के लिए नहीं है, क्योंकि बेवकूफ लोग बैठे हैं जो तुम्हें इनके साइंटिफिकल रिजल्ट्स बता रहे हैं, कंक्लूजन्स बता रहे हैं। पिछले लोगों को इतने भी वो कम बुद्धि के नहीं थे कि उन्हें हर चीज के पीछे विज्ञान की जरूरत हो वो चीज करने के लिए। अगर मैं तुमसे पूछूं कि अगर तुम राजस्थान में जाओ, महाराष्ट्र में जाओ, नीचे तमिल, तेलंगाना, दक्षिण में जाओ, तो हर और तुम अलग अलग प्रकार का नाच देखोगे। अगर तुम पंजाब में जाओ, हरियाणा जाओ, कहीं भी देश के कहीं भी किसी भी हिस्से में तुम घूमो या देश के बाहर के हिस्सों में तुम जाओ, तुम पाओगे कि हर कोई अलग तरह का डांस कर रहा है। तो क्या तुम उन्हें पूछोगे कि इसका वैज्ञानिक कारण क्या? जूता मारेंगे तुम्हें, गाली देंगे, हंस देंगे तुम पे, तुम्हारी बेवकूफी भरे प्रश्न से वो कहेंगे कि पागल है, नाच तो नाच है, इस एरिया का ये खूबसूरती है, इस एरिया में इसी तरह का डांस है। क्या उसकी कोई पैटर्न है, उसका कोई साइंटिफिकल रीजन है? बिल्कुल भी नहीं। वो तो खुशी की बात है, जैसे भी तुम चाहो नाचो। लेकिन जब घर की बात आती है, जब पिछली कोई भी एक छोटी मोटी चीज की बात आती है, हम बड़े वैज्ञानिक बन जाते हैं। दो कौड़ी के ऐसे वैज्ञानिक इस देश में हर जगह बैठे हैं। हर बहुत से ऐसे लोग हैं जो तुम्हें समझाते हैं कि इसका ये वैज्ञानिक कारण है, उसका एक वैज्ञानिक कारण। तो क्या विज्ञान इतना बड़ा है कि उसका हमें हमेशा सर्टिफिकेट चाहिए? सवाल ये है। उसकी परंपराओं के पीछे की खूबसूरती हमेशा विज्ञान से ही पता नहीं चलेगी। कभी कभी ऐसा भी है कि अगर तुम कोई चीज कर रहे हो तो पारंपरिक है। कोई अगर लुंगी पहन रहा है तो उनका कल्चर है, उसका कोई विज्ञान नहीं है। कोई धोती पहन रहा है तो वो कल्चर है, कोई विज्ञान नहीं है। तो हर चीज में विज्ञान को मत पकड़ लेना, हर चीज में विज्ञान को मत ढूंढना। और इतना ही तुम्हें विज्ञान के बारे में पता है तो सालों जाओ कहीं बड़ी खोज करो, जाके कहीं पे बड़े साइंटिस्ट बनो, कुछ बड़ी चीजों को ढूंढनो, दुनिया के कुछ काम आओ। इन चीजों से कुछ नहीं होने वाला जिस तरह की चीजें आज हम कर रहे हैं। तो इतना ही ध्यान रखना कि अंधविश्वास का इतना ही कारण है डर। जो भी चीज तुम डर से करोगे वो अंधविश्वास है, और ये तुम्हें किसी भी तरह से काम नहीं आने वाली। तुम्हारे जीवन में ये अंधविश्वास से किया गया, डर के साथ किया गया कोई भी कर्म तुम्हें नरक में लेके जाएगा, तुम्हें अपनी नजरों में गिराएगा, तुम्हें दुखी करेगा, तुम्हें तकलीफ ही देगा। तो इन चीजों में ना लगे तो सही है।